Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck 222। मैं हूँ पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और नई रीडिंग। और आज हमारी इस रीडिंग का टॉपिक है कि आप जिस पर्सन के साथ डील कर रहे हैं या जिनके लिए भी आप आज इस रीडिंग तक आए हैं, कल रात ये पर्सन किस एनर्जीज़ में थे, किस तरह के थॉट्स में ये कल रात घिरे हुए थे, ये चीज़ें आज हम टैरो के माध्यम से देखने की कोशिश करेंगे। बस गाइस, आपको यहाँ पर ये ज़रूर ध्यान रखना होगा, जो भी यहाँ पर रीडिंग होगी वो जनरल, कलेक्टिव और एक टाइमलेस रीडिंग होगी। मैरिड अनमैरिड कोई भी पर्सन ये रीडिंग देख सकता है। ऑल साइन बेस्ड यहाँ पर रीडिंग होगी, जेंडर स्पेसिफिक नहीं होगा, यानी कि लड़का लड़की कोई भी रीडिंग देख सकता है। तो चलिए चेक कर लेते हैं कि कल रात ये पर्सन किस एनर्जीज़ में थे। गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह से नई नई रीडिंग्स लेकर आ सकूं। और अगर आप मेरे साथ पहले से ही जुड़े हुए हैं तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप अपना प्यार मुझे उस लाइक के माध्यम से ही सेंड कर रहे हैं। ठीक है, तो चलिए चेक कर लेते हैं कि कल रात ये पर्सन किस एनर्जीज़ में रहे हैं। गाइड कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए किस एनर्जीज़ में रहे हैं ये। पहला आया है द लवर्स। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए मेरे व्यूअर्स के पर्सन कल रात किस एनर्जीज में रहे हैं यूनिवर्स। ट्रांसफॉर्मेशन। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए कल रात मेरे व्यूअर्स के पर्सन किस एनर्जीज में रहे हैं। द ड्रीम. गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए कल रात मेरे व्यूअर्स के पर्सन किस एनर्जीज में रहे हैं यूनिवर्स। सॉरो। कल रात की इस पर्सन की कल रात की इस पर्सन की एनर्जीज के बारे में बताइए यूनिवर्स। ओह माय गॉश, तो यहाँ पर आया है integration. Bottom of the deck यहाँ पर है प्रोजेक्शन। गाइड कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही। होप। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए कल रात मेरे व्यूअर्स के पर्सन की क्या एनर्जीज रही हैं यूनिवर्स। गाइड कीजिए यूनिवर्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए please divine, please archangels, मुझे गाइड कीजिए। Please divine, please archangels, मुझे गाइड कीजिए, बताइए। ट्रिम्फ।
Please archangels, please divine, मुझे गाइड कीजिए, बताइए कल रात व्यूअर्स के पर्सन किस एनर्जीज में रहे हैं universe. Obstacles and challenges, guide कीजिए यूनिवर्स और बताइए कल रात मेरे व्यूअर्स के पर्सन की क्या एनर्जीज रही। Spiritual union, bottom of the deck यहाँ पर आया है न्यू बिगनिंग। गाइड कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए मेरे व्यूअर्स के पर्सन की कल रात की एनर्जीज़ के बारे में बताइए, किस तरह के थॉट्स में ये कल रात घिरे रहे यूनिवर्स गाइड कीजिए। Manifest, trust and faith, guide कीजिए यूनिवर्स और बताइए कल रात व्यूअर्स के पर्सन किस एनर्जीज में रहे यूनिवर्स गाइड कीजिए। गुड न्यूज़, टॉक्सिक, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए कल रात व्यूअर्स के पर्सन किस एनर्जीज में रहे। Bad dreams, bottom of the deck यहाँ पर है ट्रुथ। हम्म तो देखिए सबसे पहले एनर्जीज डिस्कस करेंगे, जो भी एनर्जीज होंगी आपके पर्सन या आपकी होगी, ठीक है। जैसे मुझे यहाँ पर कैंसर, पाइसेस एंड स्कॉर्पियो, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि, जेमिनाई, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ राशि और एरीज, लियो एंड सजिटेरियस, मेष, सिंह एंड धनु राशि दिख रहा है। नंबर सिक्स यानी कि जून मंथ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो किसी ना किसी तरह से आपसे रिलेट करता होगा, जो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएंगे कि किस तरह से ये नंबर, ये मंथ आपसे रिलेट करना है, करता है। ज़बरदस्ती कुछ भी चीज़ें आपको अपने आप से रिलेट नहीं करानी है, ये भी यहाँ पे है। देखिए मुझे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चांसेस ये दिख रहे हैं कि आप ना इस पर्सन के ट्विन फ्लेम या सोलमेट हैं, और कहीं ना कहीं ये चीज़ें दिख रही है कि जिस एनर्जीज़ में ये कल रात रहे हैं, कहीं ना कहीं उसी एनर्जीज़ में आप भी रहे हो। काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं आप लोगों के बीच में जोग्राफिकली दूरियां हैं, यानी कि आप लोग इस पर्सन के साथ या तो शुरुआत से एक लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में थे या फिर आप के बीच में जोग्राफिकली दूरियां थी। तो सवाल पर आ जाते हैं कि कल रात ये पर्सन किस एनर्जीज़ में रहे हैं। बेसिकली मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि ये ना आपके साथ के मामले में बहुत ज़्यादा होप रख रहे हैं काफ़ी लंबे समय से कि आपके साथ इनका जो भी रिश्ता है, जो भी दिक्कतें आई हैं, जो भी चीज़ें ख़त्म हुई हैं, वो अल्टीमेटली सही हो जाएंगी। ये उस चीज़ पर बहुत ज़्यादा बहुत समय से विश्वास करे बैठे थे और कहीं ना कहीं उस चीज़ को लेकर मैनिफेस्ट भी कर रहे थे, पॉजिटिव भी रख रहे थे कि डेफिनेटली इनकी लाइफ में एक ट्रांसफॉर्म आएगा। ये उस चीज़ को बहुत दिल से, बहुत भरोसे से, बहुत विश्वास के साथ मैनिफेस्ट कर रहे थे कि आपका साथ इन्हें यूनिवर्स ज़रूर देगा और इनके जीवन में आपके साथ के साथ साथ खुशियाँ भी आएंगी, गुड न्यूज़ भी इनके लाइफ में ज़रूर आएगी। ये इस चीज़ को लेकर काफ़ी लंबे समय से होपफुल रहे हैं, एक नई शुरुआत को लेकर काफ़ी लंबे समय से होपफुल रहे। लेकिन मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि कल रात कहीं ना कहीं इस पर्सन को एक बुरा ख्वाब दिखाई दिया, जिसमें इन्हें ऐसा दिखाई दिया कि आपको यूनिवर्स ने इन्हें दिया नहीं है बल्कि इनसे छीन लिया है। जिस चीज़ को देखकर इस पर्सन को ऐसा लगा कि इनके हाथ से सब कुछ छूट गया है, यानी कि डेफिनेटली इस पर्सन ने एक बहुत बुरा ख्वाब देखा जिसमें इन्होंने या तो आपको किसी और के साथ देखा या आपको अपने आप से दूर जाते हुए देखा या आपकी शादी होते हुए देखा, या मतलब ओवरऑल इन्होंने बहुत बुरा ख्वाब आपसे रिलेट देखा। जो चीज़ें ना इस पर्सन को बहुत परेशान कर गई, जो चीज़ें इस पर्सन को ना अंदर तक हिला गई और ये उस सपने के बाद पूरी रात नहीं सो पाए हैं, ये भी दिख रहा है। उस सपने के बाद इन्हें ऐसा फील हुआ कि इनकी ज़िंदगी के जो चैलेंजेस थे, जो दिक्कतें थी, जो ऑब्स्टिकल्स थे, जो आप लोगों के बीच में जो किसी तरह की टॉक्सिसिटी थी, डेफिनेटली वो अभी तक ख़त्म नहीं हुई है। डेफिनेटली अभी यहाँ पर कोई पूरी तरह से हील नहीं हुआ है, चाहे फिर वो आप हो, ये हो या आप लोगों के हालात हो। तो वो चीज़ें इस पर्सन को बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी। इन्हें ऐसा लग रहा था कि ये जो जिस चीज़ पर बहुत लंबे समय से काम कर रहे थे वो इन्हें यूनिवर्स दे नहीं रही है, उस चीज़ के लिए यूनिवर्स इन्हें मना कर रही है। वो चीज़ें इस पर्सन को बहुत ज़्यादा तोड़ रही थी, ये चीज़ें हैं। और उसके बाद इस पर्सन ने जब वो सपना देखा, वो बुरा सपना देखा, उसके बाद इस पर्सन ने अपने आप को जैसे बहुत ज़्यादा संभाला हो, इस तरह की एनर्जीज़ है। इन्होंने कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको ऑनलाइन चेक करा हो, आपकी पुराने डीपी, आपके फ़ोटोज़ देखे हो, यानी कि इस पर्सन ने एक ऐसा ख्वाब डेफिनेटली देखा जो इन्हें अंदर तक हिला गई, अंदर तक इन्हें तोड़ गई। और उसके बाद इन्होंने आपको लेकर जो भी गॉड हैं आपके, उनसे बहुत ज़्यादा प्रेयर करी कि आपका और इनका साथ हो जाए, आप इन्हें किसी भी तरह से मिल जाओ, इनके जीवन में आपके साथ के मामले में ट्रांसफॉर्म आ जाए। अगर आपको इनके काफ़ी लंबे समय से ख्वाब दिख रहे हैं या इनकी याद बहुत ज़्यादा आ रही है, एक्सेस में आपको इनकी याद आ रही है जितना शायद आप पहले नहीं याद करते थे, एक्सेस में याद आ रही हो या फिर आपको इनसे रिलेटेड चीज़ें दिख रही हैं, तो ये बेसिकली आपके पर्सन के थ्रू आप तक सेंड करी हुई वाइब्रेशंस थी, अपनी प्यार की सेंड करी हुई, अपनी होप की सेंड करी हुई वाइब्रेशंस थी यूनिवर्स के माध्यम से। तो अगर आपके साथ ऐसा काफ़ी लंबे समय से हो रहा है तो डेफिनेटली आपके पर्सन ही आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ये चीज़ें हैं। ठीक है, टैरो से और देखते हैं। गाइड कीजिए universe please divine please archangels please holy angels please spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए लवर्स के मामले में कल रात व्यूअर्स के पर्सन की क्या एनर्जीज रही है, यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। एस ऑफ वॉन्ड्स, तो डेफिनेटली ये पर्सन कल रात आपके लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट हो रहे थे, आपके साथ के लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट हो रहे थे आपके साथ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा तीव्र इच्छा रख रहे थे कि ये आपके साथ ही नई शुरुआत करेंगे। इस रिश्ते में अगर इन्हें शुरुआत करनी है या अपने जीवन में अगर इन्हें प्यार लाना है तो वो आपके साथ लाना है। मुझे ऐसा भी दिख रहा है कि आपके लिए ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट भी हो रहे थे। आपको इन्होंने शायद किसी चीज़ को लेकर अपनी इंस्पिरेशन मान रखा है, ये भी यहाँ पर दिख रहा है। तो डेफिनेटली ये पर्सन अपने प्यार के मामले में या आपके साथ के मामले में कल रात बहुत ज़्यादा पैशनेट थे, ये चीज़ें हैं। यानी कि सोने से पहले बहुत ज़्यादा पैशनेट थे, बुरा ख्वाब आया और उसके बाद ये और ज़्यादा आपके लिए पैशनेट हो गए हों, उस तरह की एनर्जीज़ है। ट्रांसफॉर्मेशंस को क्लैरिफाई कीजिए और बताइए इस मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही हैं। व्हील ऑफ फॉर्चून, देखिए ये पर्सन ना कहीं ना कहीं इस तरह के थॉट्स में घिरे हुए थे कि माना कि आप लोगों के बीच में एक साइकिल ख़त्म हो गई है, यानी कि आप लोगों की किस्मत में जितना साथ था वो ख़त्म हुआ, वो चीज़ों का डेथ हुआ, लेकिन आप लोगों के जीवन में फिर से एक और साइकिल है। आप लोगों के जीवन में कुछ चीज़ें ख़त्म होंगी और फिर से ट्रांसफॉर्म आएगा। उस होप के बेसिस पर ये काफ़ी लंबा समय बिता भी रहे थे और वही होप ये देख भी रहे थे। यानी कि ये पर्सन आपके साथ जो भी ये ट्रांसफॉर्म लेकर आना चाहते हैं उसके लिए काफ़ी ज़्यादा होपफुल थे और आपको अपनी किस्मत में लेकर आना चाह रहे थे। यानी कि अपने जीवन में ये जो ट्रांसफॉर्म लेकर अब आना चाहते हैं सिर्फ और सिर्फ आपके साथ उस एनर्जीज़ में ये रहे हैं कि समय का पहिया फिर से घूमेगा और फाइनली आप दोनों मिलकर रहोगे, उस एनर्जीज़ में ये डेफिनेटली रहे हैं। द ड्रीम को क्लैरिफाई कीजिए यूनिवर्स और बताइए ड्रीम के मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही है यूनिवर्स। The hermit, तो देखिए मैंने आपको यही बात बोली थी कि कल रात ना इस पर्सन को कोई बुरा ख्वाब आया है और उस बुरे ख्वाब में इन्हें ऐसा कुछ दिखाई दिया है कि आप इनसे दूर हो गए हो और ये अकेले रह गए हैं और ये आपको ढूंढते फिर रहे हैं कि आप कहाँ गए, मतलब अभी तो आप इनके साथ थे और सडनली आप इनसे दूर चले गए और ये आपको ढूंढ रहे हैं, अकेले रह गए हैं।
निराश है, परेशान है। तो इस तरह का ख्वाब इन्होंने डेफिनेटली कल रात देखा जो इन्हें और ज़्यादा परेशान कर गया, क्योंकि आप ऑलरेडी इनके साथ हो नहीं, कुछ चीज़ें आप लोगों के बीच में डेफिनेटली ख़त्म हुई हैं और फिर उसके बाद इन्हें ऐसा ख्वाब आ रहा है जो इस पर्सन को कहीं ना कहीं तोड़ गई और अकेला कर गई, ये भी यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। सौरव को क्लैरिफाई कीजिए, बताइए सौरव के मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही है। नंबर नाइन यानी कि सितंबर मंथ भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। The moon, क्योंकि इन्हें इस चीज़ ने काफ़ी ज़्यादा तोड़ दिया, परेशान कर दिया, तो कहीं ना कहीं इनके दिल में ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इनसिक्योरिटी फील होने लगी कि इन्होंने आपको खो दिया। इन्हें ऐसा फील होने लगा कि भाई सिचुएशन ना जितना ये समझ रहे थे कि कंट्रोल में आ जाएगी, जितना ये बहुत लंबे समय से सोच रहे थे चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी, उतना इजी नहीं है, उतना आसान नहीं है। उस तरह के थॉट्स इनके मन में चलने लगे, यानी कि ये जितना होपफुल काफ़ी लंबे समय से आपके साथ के लिए थे ना, वो होप इनकी डेफिनेटली टूट रही थी, ये टूट रहे थे, यानी कि इस पर्सन को उतनी ज़्यादा आपके लिए इनसिक्योरिटी फील होने लगी कि नहीं अब इन्होंने तो आपको खो दिया, अब आप दोनों बहुत दूर दूर हो गए हो, डिस्टेंस आप लोगों के बीच में ऑलरेडी काफ़ी आ चुकी है। इंटीग्रेशंस को क्लैरिफाई कीजिए, बताइए इंटीग्रेशंस के मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही हैं, यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। तो देखिए यहाँ पर आया है सेवन ऑफ कप्स, जो बेसिकली ये बता रहा है कि उसके बाद इस पर्सन ने डेफिनेटली जैसे अपने आप को संभाला हो, आपके साथ रीयूनियन के, इंटीग्रेशन के, जैसे इन्होंने बैठे बैठे सपने संजोए हों, अपने मन में विजुलाइज करा हो आपके साथ के मामले में, या जो भी अभी तक ये मैनिफेस्टेशंस के प्रोसेस यूज़ करते हो, जिस तरह से भी आपको मैनिफेस्ट करते हो, उन्हें ही कहीं ना कहीं जैसे अपने मन में दोहराया हो, ये भी यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। यानी कि इस पर्सन ने फिर बैठे बैठे काफ़ी सारी चीज़ें आपके साथ विजुलाइज करी हैं, उस तरह की एनर्जीज यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। होप को क्लैरिफाई कीजिए, बताइए होप के मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही हैं, यूनिवर्स गाइड कीजिए। एट ऑफ वॉन्ड्स, मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि ये ना आपके तरफ कोई मैसेज सेंड करने की सोच रहे हैं, ठीक है। और कहीं ना कहीं इन्होंने इसी तरह की होप भी रखी या ये इसी तरह का कुछ मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं, आप खुद से इनकी तरफ कोई कॉल टेक्स्ट मैसेज करो, वो भी बहुत जल्द। तो कुछ इस तरह का ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि आपने अब अपने आप को ना खामोश कर रखा है, आप पूरी तरह से शांत हो, और इसी रीज़न की वजह से ये पर्सन आपकी तरफ से कॉल को मैनिफेस्ट कर रहे हैं, और जिसको लेकर ये काफ़ी लंबे समय से होपफुल भी थे कि हाँ आप इन्हें कॉल करोगे, इन्हें टेक्स्ट करोगे, ये भी यहाँ पर दिख रहा है। तो ये फिर से जैसे उसी होप को अपने मन में रिवाइंड कर रहे हो बार बार कि नहीं, ये चीज़ें मैनिफेस्ट ज़रूर होंगी, आपका इनकी तरफ फिर से कॉल टेक्स्ट मैसेज ज़रूर आएगा, तो ये भी यहाँ पर दिख रहा है। तो ये उन लोगों के लिए है मेन ये जो पॉइंट है, जो लोग अपने आप को खामोश कर चुके हैं, अपनी तरफ से अब कोई एफर्ट इस पर्सन की तरफ नहीं कर रहे हैं, तो ये पॉइंट सिर्फ उन लोगों के लिए यहाँ पर आया है, ठीक है। यूनिवर्स को क्लैरिफाई कर रहे हैं, जिसमें बेसिकली आया है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, जो ये बता रहा है कि ये पर्सन ना आपको ही मांग रहे हैं। आप इस चीज़ को मानो या ना मानो, क्योंकि आप लोगों के बीच में बेसिकली इतने ट्रस्ट इश्यूज़ हो गए हैं जिसमें आप दोनों एक दूसरे पर भरोसा नहीं कर पा रहे और उसके अलग ये इंसान आपकी तरफ कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं, कोई एफर्ट नहीं कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली किसी का भी भरोसा यहाँ पर टूटेगा। लेकिन ये ना यूनिवर्स से सिर्फ और सिर्फ आपको ही मांग रहे हैं और आपको जो मांग रहे हैं ना, जैसे आप पहले थे, मासूम थे, इनकी छोटी सी बातों पे भरोसा कर लेते थे, चाहे ये झूठ बोल रहे हो, सच बोल रहे हो, या जो इन्होंने कह दिया आप वही करते थे, या ये जो आपको किसी भी चीज़ को लेकर डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, आप उस चीज़ पर भरोसा कर लेते थे, यानी कि आप बहुत मासूम थे। तो ये यूनिवर्स से जो मांग रहे हैं ना, वही मांग रहे हैं जैसे आप पहले थे, ठीक है। ये चीज़ें हैं, यानी कि एक बच्चे की तरह आप इन्हें प्यार करते थे, एकदम मदरली नेचर था, थी आपकी। आपने अब अपने आप को बदल लिया है, इन्हें ऐसा फील होता है। इसी रीज़न की वजह से ना ये अब आपको मांग तो रहे हैं, लेकिन जैसे आप पहले थे वैसे फॉर्म में ये चीज़ें हैं, और इसीलिए ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपको। ट्रिम्फ के मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही है, यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। तो यहाँ पर आया है फाइव ऑफ वॉन्ड्स। देखिए मैंने आपसे यहाँ पर यही बोला, नंबर फाइव आपके लिए डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इस पर्सन ने ना कल रात इस तरह का ख्वाब देखा कि आप लोगों के बीच में बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हो गए हैं, बहुत लड़ाई झगड़े हुए हैं और इस लड़ाई झगड़ों में, इस कलह कलेश में आप इनसे दूर जा रहे हो। या तो ये चीज़ें ऑलरेडी आप लोगों के बीच में घटना हो चुकी है, जो चीज़ें इन्हें फिर से दिखाई दी, जो चीज़ें इन्हें और ज़्यादा परेशान कर गई, या इस तरह का ख्वाब इन्होंने देखा जो चीज़ें इन्हें परेशान करी हैं। डेफिनेटली इस तरह का कोई चैलेंज इन्होंने देखा कि अभी आपकी तरफ बढ़ने का रास्ता जो ये सोच रहे हैं इजी है, वो इतना इजी अब नहीं रहा। उसमें काफ़ी लोग आ गए हैं, काफ़ी चैलेंजेस आ गए हैं, काफ़ी दिक्कतें आ गई हैं। तो कुछ इस तरह का ख्वाब इन्होंने डेफिनेटली देखा जो इन्हें परेशान कर गई, और इसी रीज़न की वजह से ये आपको जो मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आपकी कॉल को मैनिफेस्ट कर रहे हैं ना, जैसे आप पहले थे कि मुझे मेरा प्यार उसी फॉर्म में चाहिए जैसे वो पहला था या पहले थी, मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करता था या करती थी, यानी कि पहले आप अपनी नहीं सोचते थे, इनकी सोचते थे।
दबते आप थे, ये नहीं दबते थे, तो उसी फॉर्म में ये आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं काफ़ी लंबे समय से। तो अगर आप बहुत लंबे समय से स्ट्रांग बनने की कोशिश कर रहे हो, अपने लिए स्टैंड लेने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन किसी पॉइंट पर आकर आप वीक हो रहे हो कि नहीं मैं ऐसे झुकने के लिए तैयार हूँ, नहीं मैं ये करने के लिए तैयार हूँ, नहीं मैं कॉल करने के लिए तैयार हूँ, तो वो इसी रीज़न की वजह से आपके साथ हो रहा है, क्योंकि ये आपको मैनिफेस्ट उसी फॉर्म में करना चाह रहे हैं कि आप वीक हो जाओ, ठीक है। ऑब्स्टिकल्स को क्लैरिफाई कीजिए, बताइए इस मामले में व्यूअर्स के पर्सन की क्या एनर्जीज रही कल रात। The hanged man, मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है क्योंकि ये पर्सन उस ख्वाब के बाद बहुत ज़्यादा परेशान हुए हैं, इसी रीज़न की वजह से इन्होंने अपने अंदर मन में शांति लेकर आने के लिए, अपना माइंड डाइवर्ट करने के लिए कहीं ना कहीं अपने आप को यूनिवर्स को सौंपा है कि जो होगा अच्छा होगा, बस इन्हें अभी इस नेगेटिव थॉट्स को, इस टॉक्सिसिटी को कहीं ना कहीं let go कर देना होगा, तभी ये शांत रह पाएंगे, तभी ये अंदर से खुश रह पाएंगे और तभी अपने जीवन में, अपनी लाइफ में गुड न्यूज़ को, अच्छी खबर को, अच्छी पॉजिटिविटी को या नई शुरुआत को आपके साथ मैनिफेस्ट कर पाएंगे। तो इस एनर्जीज में ये रहे हैं। स्पिरिचुअल यूनियन को क्लैरिफाई कीजिए, बताइए इस मामले में कल रात इस पर्सन की क्या एनर्जीज रही हैं universe. King of cups, definitely ये पर्सन ना आपसे बेहद ज़्यादा प्यार करते हैं और कहीं ना कहीं आप लोगों के बीच में जो टॉक्सिसिटी आई है ना, वो इस पर्सन को भी टॉक्सिक करके गई है। देखो कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना जो ऐसा नहीं है कि आप ही पे असर डाल रही है, अगले पे भी असर डाल रही है। तो आप लोगों के बीच में जो जिन चीज़ों का डेथ हुआ है वो इन पर भी बहुत ज़्यादा असर डाली हैं। तो ये पर्सन ना आपको ही नहीं पहले जैसा बनाना चाह रहे हैं, अपने आप को भी पहले जैसा बनाना चाह रहे हैं, उस एनर्जीज़ में भी हैं। यानी कि ये जो मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं, दोनों एक दूसरे जैसे हो, आप दोनों एक दूसरे से प्यार कर रहे हो, दोनों बैलेंस में रख रहे हो, दोनों एक दूसरे को अपनी फीलिंग्स बता रहे हो। हालांकि आप ज़्यादा केयरिंग नेचर हो, मदरली नेचर हो, लेकिन ये भी आपसे कम प्यार नहीं करते। तो ये इस तरह से आपको मैनिफेस्ट डेफिनेटली कर रहे हैं। लेकिन कुछ पॉइंट पर मुझे इस पर्सन का ईगो दिख रहा है कि अगर ये आपको मैनिफेस्ट ही कर रहे हैं तो ये खुद से एफर्ट क्यों नहीं कर रहे उस चीज़ को लेकर। तो मुझे यहाँ पर इस पॉइंट पर इस पर्सन का ईगो दिख रहा है, ये भी मैं आपको क्लियर करना चाहूँगी, ठीक है। चलिए इनके मैसेजेस देख लेते हैं, पहले आपसे क्या कहना चाहते हैं, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए मेरे व्यूअर्स के पर्सन के मैसेजेस दीजिए यूनिवर्स, गाइड कीजिए, बताइए। One two three four five six seven.
तो देखिए ये आपसे ये कहना चाह रहे हैं all the songs remind me of you, यानी कि अब हर एक गाना इन्हें आपकी याद दिलाता है। हो सकता है आपका कोई कॉमन सॉन्ग हो जिस पर आप अक्सर गाया करते थे, गुनगुनाया करते थे, झूमा करते थे, जो इन्हें आपकी याद दिलाता है। हैव यू मूव्ड ऑन, तो इन्हें जो सपना दिखाई दिया, डेफिनेटली इसी तरह का सपना दिखाई दिया कि आप इनसे मूव ऑन ऑलरेडी कर गए हो, जिस चीज़ को लेकर ये काफ़ी ज़्यादा इनसिक्योरिटी फील करने लगे। I so want to call you, तो मैंने आपको यही बोला कि आपसे बात करने की अब इस पर्सन की बहुत ज़्यादा इच्छा है। Don't worry about who wants me because I want you, तो ये आपसे ये कहना चाहते हैं कि आप इसकी परवाह मत करो कि इन्हें कौन चाहता है, क्योंकि ये तो बस आपको ही चाहते हैं। I will come back and then we can fight again. तो आप लोगों के बीच में किसी तरह की कोई फाइटिंग हुई है जिस मामले में ये कहना चाहते हैं कि ये आएंगे, आपकी तरफ ज़रूर आएंगे और फिर आप दोनों फिर से लड़ोगे। यू डिज़र्व बेटर. कुछ चीज़ों को लेकर इन्हें ऐसा लगता है आपके मामले में कि आप इनसे ज़्यादा बेहतर पर्सन डिज़र्व करते हो या बेहतर सिचुएशन डिज़र्व करते हो। I am not happy, तो डेफिनेटली ये तो कल रात हमें पता ही चला कि ये खुश नहीं रह पाए, जिस चीज़ को लेकर काफ़ी लंबे समय से होपफुल थे वही होप इनकी कहीं ना कहीं टूटती हुई यहाँ पर दिखाई दी, तो इसी रीज़न की वजह से, ठीक है। चलिए आपके लिए गाइडेंस के कार्ड्स और देख लेते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए, गाइड कीजिए यूनिवर्स। गोल्ड, रेन ड्रॉप्स, मिरर। भाई देखो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि आप इस पर्सन के साथ ट्विन फ्लेम और सोलमेट जर्नी में हैं, आप दोनों कहीं ना कहीं मिरर कर रहे हो एक दूसरे को। चांसेस हैं कि आपको भी किसी तरह का बुरा ख्वाब दिखाई दिया हो, आप भी रोए हो, तो इसके भी चांसेस यहाँ पर हैं। <clears throat> या आपने भी इन्हें कल रात मैनिफेस्ट करा हो, ठीक है। यहाँ पर बेसिकली आपसे ये बोला जा रहा है कि देखो ये जो भी हैं जिनके लिए भी आप रीडिंग देख रहे हैं, प्यार ये आपसे बहुत करते हैं, मिस भी बहुत करते हैं, कहीं ना कहीं ईगो की ईगो पर कोई बात लेकर बैठे हैं और वो भी कहीं ना कहीं अपनी इमेच्योरिटी या नादानी की वजह से, और शायद आप भी लेकर बैठे हो क्योंकि आप ट्विन फ्लेम और सोलमेट जर्नी में हो। तो आपसे ये बोला जा रहा है कि एक बार अपने इसी प्यार को मौका ज़रूर देकर देखिएगा, अगर ये आपकी तरफ कोई एक्शन लेते हैं तो, तो बिल्कुल आप इन्हें मौका देकर देखिएगा, ट्राई कीजिएगा। अगर कुछ चीज़ें अपने आप से फिक्स हो जाती हैं, क्योंकि कोई और तीसरा आकर चीज़ों को फिक्स नहीं करेगा, तो कोशिश करके देख लीजिएगा कि फिक्स आपसे ही हो जाती हैं। तो किसी और पर उम्मीद मत कीजिएगा कि ये आकर चीज़ें सही कर देगा। अगर उम्मीद करनी है तो सबसे पहले अपने आप पर और दूसरी दूसरी करनी है तो इस पर्सन पर, ठीक है। उसके अलग ये भी बोला जा रहा है कि देखो ऐसा नहीं है कि अगर आप सिचुएशन को डील नहीं कर पाए, चीज़ों को सॉल्व नहीं कर पाए तो आपकी लाइफ यहीं पर एंड हो गई, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फिर से नया सवेरा आएगा आपके जीवन में भी, ऐसा नहीं है कि आपकी लाइफ का यहीं पर एंड हो गया। इस थॉट के साथ आपको कुछ भी चीज़ें डील नहीं करनी है, हमेशा से होपफुल रहना है, हमेशा से अपने आप को खुश रखना है, ठीक है। इन चीज़ों से इतना डिस्टर्ब नहीं होना है। जीवन में बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स आते हैं, वो ये जो फेज़ है आपका वो डाउन वाला फेज़ है और इसके बाद अप वाला भी ज़रूर आएगा। तो ट्राई कीजिएगा अपने आप से, मिरर आप डेफिनेटली कर रहे हो काफ़ी लोग यहाँ पर एक दूसरे को। तो ये थी मेरी रीडिंग, आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। इस रीडिंग के माध्यम से आपको किसी तरह की कोई क्लियरिटी मिली हो, आप अपने आप को इस रीडिंग से कनेक्ट कर पाए हो। अगर आपको रीडिंग पसंद आती है, इस रीडिंग के माध्यम से आपको किसी तरह की कोई क्लियरिटी मिलती है तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर, और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स आप लोगों के लिए लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.